कि बोले तैसा चाले ठैची वंदावी पाउले की मन मौूदी साहबान साटि तंतो तंतय आठिकानी लागू पढ़ती एंप। पढ़ते न लागो। मोधी जी की गारंटी है सिर्फ कागज पर नहीं होती सिर्फ लब्जो में नहीं होती बल्कि एक वास्ताउता हुती है हकी गत में ब़लल जाती है उनको गारंटी है मोधी सरकार फिर एक बार इस देश में सत्ता स्तापित करने वाला है फिर एक बार मोधी सरकार धत्रपती शिवाजी महाराज की जय भवानी जय श्री राम आई तुर्जा भवानी चाचर्चनी सास्टांग धंडवत विटल रुकमिन नहीं शिवयोगी सिद्धा रामेश्वर महाराज ची स्वामी समर्त महाराज आन मनापा सुन वंदन अच्चा अधर्निया प्रधान मंत्री महुदैंच शुबस्ते हुनार या पियम आवास योजने चा एपोड़ेबल हाउजिंग मदल्या पहल्या टप्यात 15,000 घरांच या लोकार पन प्रसंगे उपसेत आपल्या देशाचे लोकप्रिय आणी यशस्व प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी सहेब, दोनी आमचे उपमुख्य मंत्री आपले गवर्नर सहेब, सर्व मंत्री महुदै आणी खासदार आमदार सर्व मान्यवर अडाम मास्तरिक्डा आयत आणी हजारोंचे संकेनी उपसिस सुलापूर कर बांधव भगिनी आणी पतरका मित्रानू, मिया अपले या सोलापूर चा पवित्र भुमी मदे आधर निया देशाचे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी सहेब, आपले सगलेंचे अवतिने मना पासुन स्वागत करतो याना मना पासुन धन्यवाद देतो यानी घरों मिला लेले सर्व कामगार ना मना पासुन धन्यवाद आभिनन्दन करतो या घरकुल योजने चा भुमी पुजन सोलाला मानन या प्रधान मंत्री महोदयन चा शुबास्ते जाले होतो त्या वेड़ी मोदी जी मना ले होते शिला ने आस हमने किया है चाबी देने के लिए भी हम ही आएंगे त्या नुसार आदर नियम मोदी जी आज आले यालात मनतात मोदी गैरंटी संत तुकाराम महराजनी मतले बोले तैसा चाले तैसी वंदा वी पावुले ही मन मोदी सहबान साथी तंतो तंत याठिकानी लागू पड़ती है उत पड़ते न लागू समरुदी महामाराजा चा भुमी पुजन हशेल छेही मोदी सहबान चा श्युबाश्ति दाले त्याच लोकारपन ने लागू हमभाईतला म्ती एचल याच भुमी पुजन मोदी सहबान न लागा बाक्चावरशि लोगू कि दोन मेट्रो लाइन तो शुबारम बजाला त्याचाई भूमी पुजान मोदी साहबानी के लोग तो ऐसे अंगिनत परियोजना है यह साबित होता है मोदी जी की गारंटी है सिर्फ कागज पर नहीं होती सिर्फ लबजों में नहीं होती बलकि एक वास्तावता में होती है हकिकत में भरल जाती है मोदी जी के हातों में ही यश्व है ऐसा सत्कर्म और भाग्य भहुत कम लोगों के हिस्से में हाता है इसलिए मैं फिर एक बार तह दिल से हमारे आधरनिय लोग प्रियोप्रदान मंत्री जी का स्वागत करता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ और हम अपने आपको भी भाग्य शाली मानते है कि हमें ऐसे नेतरुत्व का अशिरवाद भी प्राप्त है और उनके नेतरुत में विकसीद भारत की संकल पनामक में योगदान देने का आउसर भी मिला है अधर निया मोदी जी मुझे यह कहते हुए घर हो रहा है मैं कली डावस से लोटा हूँ महाराष्ट सरकार ने वहां लगबग तीन लाग त्रेपन लाग तीन लाग त्रेपन हजार करोड के मोईस साइन किये एक डेड़ लाग से जादा एमोईस के स्विकरूती भी मिली है तो हम मुझे कई देशों के प्रमुक एड्मिनिस्टर ऑफिसर मिनिस्टर उद्ध्योजग कई लोग मिले सभी के जुबा पे शिर्प एकी नाम था और नाम था आधरनिय मोदी जी का मुझे सुनकर बड़ा अनुभव गर्व भी हुआ फक्र भी हुआ और मेरे दिल में एक अभिमान की भावना भी थी क्योंकि स्विजर लेंड डाओस में पुरी दुनिया के लोग आये थे उद्ध्योग जगत के लोग आये थे और उन्होंने पूरा भरोसा जताया कि फिर से यहाँ पर देश में हमारे निवेश करना है तो भारत में करना है उनको गैरंटी है मोधी सरकार फिर एक बार इस देश में सत्ता स्तापित करने वाला है फिर एक बार मोधी सरकार और मोधी जी के साथ साथ हमारे महारास्ट के भी राज्य की भी डबल इंजिन की सरकार बनेगी इस वज़े से महारास्ट के उपर भी बहुत ही विश्वाज जताया इंफ्रास्ट्रक्चर है कनेक्टिविटी है स्कील मैन पावर है सबसिड़ी देते हैं और इसलिए अच्छी इंवेस्मेंट भी हो गई लेकिन इसके पीछे भी आधरनीय मोधी जी का यह आशिरवात्ता है यह मैं खुले दिल से कहूंगा और एक ग्लोबल लीडर एक विजिनरी लीडर एक डाइनामिक लीडर एक दिया हुआ शब्द पुरा करने वाला लीडर ऐसे ऐसे लोग वहां कहते थे और इसलिए मैं इतना ही कहूंगा महाराष्ट की भी आपके वज़े से शान बड़ी है विकास भी तेजी से हो रहा है सबसे ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट आज महाराष्ट में चल रहे है के इंद सरकार और आपकी सरकार आपके वज़े से यह संबव हुआ है और इसलिए मैं अधरनिय मोदी जी को महाराष्ट सरकार की वोर से धन्यवाद दूँगा आज से साड़े तीन वर्ष पहले अयोध्या में प्रभू स्री राम जी का मंदिर के भी निव प्रदान मंत्री जी ने रखी ती आज वापूरी दुनिया में चर्चित भव्य मंदिर का निर्मान भी हो रहा है और तीन दिन बाद इस मंदिर में प्रभू राम चंद्र जी को प्रतिश्टित भी किया जा रहा है ये करोडो करोडो राम भक्तो का सपना मोदी जी पुरा कर रहे है इसकी भी उत्सुकता पुरे दुनिया में है हम सब भी मानते हैं घर एक मंदिर है वहाँ पर भी मुझे अबुधाबी के लोग मिले उन्होंने कहा राम मंदिर तो बन रहा है है उध्या में और अबुधाबी में भी एक मंदिर बन रहा है उसका भी उध्गाटन मोदी जी करने वाले है देश के बाहर यह अपने हाप में एक बहुत बड़ी मिसाल है आज आपको उसी मंदिर जैसे घरों की चाबिया सौपी जा रही है प्रदान मंत्री आवाज योजना की तहट रे नगर देश की सबसे बड़ी स्रमिक कॉलनी होगी रे का अर्थ किरन होता है साड़े नाव साल पहले आधरनिया मोदी जी का इस देश के प्रदान मंत्री के परद पर विराजमान होना पूरे देश के लिए रे ओफ होप यानि आशा की एक किरन थी और मोदी जी के रूप में उस रोशनी ने आज पुरा देश को प्रकाश मही कर दिया है ये वास्तवता है ये कटव सत्य है ये हमारा अनुभव है और रोटी, कपड़ा और मकान ये हर इंसान की तीन प्राथमिक जरूरेत है आज देश के हर गरीब को जरोतमंद व्यक्ति को ये उपलब्द कराया जा रहा है अस्सी करोड लोगों को मुफ्त अनाज देने वाले मोदी जी गरीबों के घर के घर बनाने के लिए मोदी जी, उनके घर में बिजली भी पहुचाने वाले मोदी जी रसोई गए गैस भी देते है और शवचाले भी बनाने का काम हमारे अधरनिय अप्ठान मंत्री जी ने किया है मोदी जी ने संकल्प किया था कि इस देश की समरुद्धी का और दस साल में देश का पूरा नक्षा बदलने का और ओभी नक्षा बदल रहा है और आगे भी बदलेगा यहाँ पर हमारे देश की मान मरातब पूरी दुनिया में उचाई पे ले जाने का काम अधरनिय मोदी जी ने किया है इसलिए मैं उनको धन्यवाद देता हूँ अडाम मस्तर जी यह अठिकानी भद्रावती ता अठिकानी भूमि पूजन जाहे तेचामदे द्रेने जाहे पाने चे योजना आहे सगला है आने मनून यह उड़त मिया प्रसंगी सांगतो इसका भी लोकारपन मोदी जी के हाथों से होगा क्योंकि देश की जन्ता ने गारंटी दी है फिर एक बार मोदी सरकार और इस बार चार सो पार जय हिन जय महराष्ट जय स्रिराम जय सकती है झाल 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 कर दो